Assalam walekum hello everyone, welcome to chef in the kitchen. तो आज मैं बनाने वाली हूँ orange tea cake, जिसे हम विदाउट ओवन और विदाउट एग बनाएँगे। और ये बहुत ही झटपट बनने वाली और बहुत ही सिंपल रेसिपी है। तो चले इसे बनाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को वन टाइम सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल दबाएँ जिससे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने दो orange लिया है क्योंकि हमें orange का जूस निकालना है। और यहाँ पे हमने छोटे वाले जूसर लिया है जिसे बहुत ही आसानी से हैंडल किया जा सकता है। इससे जूस भी बहुत आसानी से छन कर नीचे निकल जाते हैं। तो बस इसे काट कर orange को इस तरीके से इसमें प्रेस करना है तो सारे जूस जो है वो छन कर नीचे जम जाते हैं। तो चले, orange के जूस को हमने निकाल लिया है और ये हमने बाउल ले लिया है। तो यहाँ पे हमने वन फोर्थ कप ठंडा दूध ले लिया है और one fourth cup melted butter और इसमें डाल देती हूँ two table spoon white vinegar और यहाँ पे हम डालेंगे orange जूस और इसे हम अच्छे से विस्क कर लेते हैं। यहाँ पे हम अंडे का और दही का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देते हैं शुगर। तो यहाँ पे हमने हाफ कप पाउडर शुगर ले लिया है, तो इसे भी डालकर हम अच्छे से विस्क कर लेते हैं। और अब हम यहाँ पे छलनी रख दिए हैं और हमने वन कप वाइट फ्लावर लिया है। तो पहले हम हाफ डालकर छान लेते हैं। तो थोड़े थोड़े डालकर हम मैदे को छान लेंगे, क्योंकि मैदे में गुठलियाँ वगैरह होती है या कीड़े वगैरह होते हैं तो वो छन कर निकल जाए। तो बाकी के रिमेनिंग भी हम इसमें फ्लावर डाल देते हैं और अब हम इसमें डालेंगे ड्राई इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पे हम हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा और one teaspoon baking powder add कर दिए हैं और सबको साथ में हम छान लेते हैं। और अब हम यहाँ डाल देंगे one four teaspoon orange food colour और पहले हम इसे अच्छे से मिलाएँगे, उसके बाद हम इसे बीट करेंगे, क्योंकि ये सारे ड्राई है। जब हम इसे बीट करेंगे तो ये उड़ जाते हैं, तो इसलिए पहले हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। और अब हम इसमें डाल देते हैं orange एसेंस वन टीस्पून। इससे orange की जो खुशबू और फ्लेवर है बहुत अच्छे से आती है। और अब हम इसे बीट करेंगे। तो यहाँ पे आप देखिए बैटर काफ़ी गाढ़ी है, तो यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप दूध और ले लिया है, तो इसे डालकर हम बिल्कुल पतली बैटर बना लिए हैं। तो यहाँ पे हमने cake की टिन ले लिया है, तो इसे सबसे पहले हम बटर से ग्रीस कर लेते हैं ताकि cake हमारी नीचे चिपकेगी नहीं। और अब हम इसके ऊपर सूखे मैदे का डस्ट करेंगे और उसके बाद हम इसे इस तरीके से चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे और जो भी एक्स्ट्रा बचे हैं उसे हम झाड़ कर निकाल लेंगे। तो यानी मैंने बहुत अच्छे से इसमें लगा लिया है और चले एक्स्ट्रा जो भी हमने उसे निकाल लिया है। अब हम इसमें बैटर को पोर कर लेते हैं। तो आप बैटर की कंसिस्टेंसी देखिए, इसकी कलर देखिए, बहुत ही नाइस है, बहुत ही परफेक्ट है। तो सारे बैटर को हम इसमें डाल लेते हैं।
और अब हम इसे एक से दो बार टैप करेंगे। और यहाँ पे कढ़ाई को हमने प्रीहीट करने के लिए 10 मिनट पहले ही रख दिया था तो नीचे हमने सॉल्ट डाल दिया है और यहाँ पे हमने स्टैंड रख दिया है और इसके ऊपर हमने cake के बैटर को रख कर अब हम इसे कवर करके 40 टू 45 मिनट्स तक हम इसे बेक करेंगे और उसके बाद फिर मैं आपसे मिलती हूँ। तो इसे बेक होते हुए 45 मिनट्स हो चुके हैं और cake भी बहुत अच्छे से फूल गई है, आप देखें। तो चले हम इसे चेक कर लेते हैं। तो इसे हम इसे स्टिक से चेक कर रहे हैं तो सेंटर में हम डालेंगे तो ये देखिए आप बिल्कुल ड्राई निकली है, मीन्स कि हमारी cake एकदम परफेक्ट हो गई है। तो इसे निकाल कर हम ठंडा करेंगे। तो जब ये ठंडी हो गई है तो आप देखिए ये चारों साइड से खुद ही निकल गई है। तो इसे निकालने में बहुत ही आसानी होती है। तो चलिए अब हम इसे टर्न कर देते हैं। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट cake बनकर निकली है, बहुत ही शानदार cake बनी है, सॉफ्ट भी है, स्पॉन्जी भी है। और ये देखिए, तो चलिए अब हम इसकी स्लाइसेस कर लेते हैं। तो बहुत ही अच्छी सी खुशबू इसमें से आ रही है। orange की जो हमने फ्लेवर डाला है, orange की जो जूस डाली है, तो इससे इसकी जो टेस्ट है वो बहुत ही शानदार आती है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी से आ रही है। तो चलिए अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि cake हमारी बनी कैसी है। तो ये देखिए कितनी सॉफ्ट है, कितनी स्पॉन्जी बनी है, बहुत ही परफेक्ट cake बनी है। तो चलिए अब हम इसे गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करते हैं। हमारी orange Tea cake बनकर तैयार हो गई है। इसे गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व कीजिए। ये इतनी सिंपल और इजी रेसिपी है, विदाउट एग विदाउट ओवन हमने बनाया है। इस cake को जब आप चाय के साथ खाएँगे तो आप बिस्किट भूल जाएँगे। इतनी सिंपल, इतनी टेस्टी और इतनी डिलीशियस लगती है। तो ट्राई करें मेरे इस रेसिपी को बनाएँ। और फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। और अगर मेरे चैनल पहली बार आए हैं और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर ले और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाएँ, जिससे मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलती हूँ, बहुत जल्द मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।